नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक और आप देख रही हैं fm news. जल्दी अपनी long time girlfriend Shweta Agarwal से शादी करने जा रहे सिंगर और टीवी होस्ट Aditya narayan की माने तो वो आर्थिक संकट से जूझ रहे हैं। हाल ही में एक इंटरव्यू में उन्होंने इसका खुलासा किया था। आदित्य के मुताबिक उनके खाते में सिर्फ 18,000 रुपये ही बचे हैं और अगर अक्टूबर में वो काम शुरू नहीं करते हैं तो गुजारे के लिए उन्हें अपना सामान बेचना पड़ सकता है। बॉलीवुड बबल से बातचीत में aditya narayan ने कहा, अगर सरकार लॉकडाउन आगे बढ़ाती है तो लोग भूखे मरने लगेंगे। मेरी पूरी सेविंग खत्म हो गई है। जो पैसा मैंने म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया था वह भी मैंने गुजारे के लिए पूरा निकाल लिया है। यह किसी ने नहीं सोचा था कि मैं एक साल तक काम नहीं करूंगा। कोई इस तरह से प्लान नहीं करता जब तक कि आप कोई अरबपति ना हो, इसलिए कोई चॉइस नहीं है। मेरे खाते में सिर्फ 18,000 रुपये ही बचे हैं। अगर अक्टूबर में मैंने काम शुरू नहीं करता हूं तो मेरे पास कोई पैसा नहीं होगा। मुझे अपनी बाइक या कोई और सामान बेचना पड़ेगा। बहुत मुश्किल है। आखिर में आपको कुछ कठिन फैसले लेने होते हैं। जब आप कठिन फैसले लेते हैं तो कुछ निश्चित लोगों का एक वर्ग होता है जो कहेगा कि यह फैसला गलत है। Aditya narayan ने पिछले दिनों अपनी और श्वेता अग्रवाल की शादी का ऐलान किया था। उन्होंने एक न्यूज़ वेबसाइट से कहा था कि मैं श्वेता से फिल्म शापित के सेट पर मिला था। पहली ही नज़र में एक दूसरे को पसंद करने लगे। धीरे धीरे मुझे एहसास हुआ कि मेरे अंदर उसे लेकर फीलिंग है। इसके बाद मैंने उससे बात करनी शुरू कर दी। शुरुआत में वो सिर्फ दोस्त बनकर रहना चाहती थी क्योंकि उस समय हम बहुत छोटे थे और हमें करियर पर फोकस करने की जरूरत थी।